नमस्कार, स्वागत है आपका UAE Khabar पर। चलिए शुरू करते हैं आज की ताज़ा बुलेटिन। सबसे पहले हम आज की हाइलाइट्स को बताएँगे, फिर खबरों को विस्तार से जानेंगे। लेकिन अगर अभी तक आपने अरब टाइम्स ऐप को डाउनलोड नहीं किया है तो फटाफट कर लीजिए। बता दें कि बहुत ही काम की ऐप है और यहाँ पर अभी फिलहाल यूएई में जो जॉब की वैकेंसी निकल रही है उसके बारे में भी जानकारी दी हुई होती है, इसीलिए फटाफट डाउनलोड कर ले। डाउनलोड प्ले स्टोर से करना है, वहाँ पर आपको जाना है, डालना है अरब टाइम्स ऐप, ऐप दिख जाएगा आपको, आप उसे वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। सो डाउनलोड नाउ. दुबई जाने के लिए अब भारतीयों को वीजा की जरूरत नहीं, जाने कैसे मिलेगी एंट्री। Air India Flight को बम से उड़ाने की मिली धमकी, भारतीय ध्यान दे, पासपोर्ट सेवा पोर्टल तीन दिनों के लिए रहेगा बंद। दुबई ने किया कमाल, कैशलेस स्मार्ट कियोस्क किया लॉन्च। यूएई में हुआ भयानक हादसा, पुलिस ने जारी की चेतावनी। अबू धाबी में रहने वालों के लिए जरूरी खबर, तीन दिनों तक झेलनी होगी परेशानी। यूएई में चाहिए नौकरी तो तुरंत पहुँचे डॉक्यूमेंट्स लेकर। और आखिर में जानेंगे क्या है आज के रियाल रेट्स, क्या है आज के गोल्ड रेट्स और क्या है आज के दिरहम रेट्स। तो शुरू करते हैं। देखिए, यूएई जाने के लिए अब भारतीयों को वीजा की जरूरत नहीं पड़ने वाली है। यूएई में भारतीय उच्चायोग ने बताया है कि भारतीय नागरिक और उनके परिवार के सदस्य जिनके पास साधारण पासपोर्ट है, उन्हें संयुक्त अरब अमीरात में प्रवेश के सभी जगहों पर पहुंचने पर वीजा जारी किया जाएगा। यह वीजा चौदह दिनों के लिए वैलिड होगा। इससे प्रवासी भारतीयों को बहुत बड़ा लाभ होने जा रहा है। भारतीय यात्रियों के लिए यूएई की नई वीजा ऑन अराइवल नीति से संयुक्त राज्य अमेरिका, यूनाइटेड किंगडम या किसी भी यूरोपीय संघ के देश से वैध स्थायी निवासी कार्ड या वीजा रखने वाले व्यक्तियों के लिए एंट्री आसान हो गया है। यह परिवर्तन एलिजिबल भारतीय नागरिकों को यूएई पहुँचने पर चौदह दिवसीय वीजा ऑन अराइवल प्रदान करता है। यह निर्णय भारत और यूएई के बीच बढ़ती साझेदारी के हिस्से के रूप में लिया गया है, जहां वर्तमान में 3.5 मिलियन से अधिक भारतीय रहते हैं। इस नीतिगत बदलाव को दोनों देशों के बीच यात्रा और व्यापार के अवसरों को बढ़ाने की दिशा में एक कदम के रूप में देखा जा रहा है। Air India Flight को बम से उड़ाने की मिली धमकी। जयपुर हवाई अड्डे पर एक बार फिर से विमान को बम से उड़ाने की धमकी मिली। उसके बाद इमरजेंसी लैंडिंग कराई गई। देखिए, एयर इंडिया एक्सप्रेस की फ्लाइट I X one nine six का ये मामला है, जब दुबई से रात बारह बज के पैंतालीस मिनट पर जयपुर आने वाले विमान को फुल इमरजेंसी में लैंडिंग करवाया गया। दुबई से रात बारह बज के पैंतालीस मिनट पर जयपुर आने वाली इंटरनेशनल फ्लाइट में बम की धमकी के बाद एयरपोर्ट पर सुरक्षा व्यवस्था को पुख्ता किया गया है। यह विमान रात एक बज के बीस मिनट पर दुबई से जयपुर पहुंचा, जहां इसकी फुल इमरजेंसी लैंडिंग करवाई गई। विमान में कुल एक सौ नवासी यात्री सवार थे। लैंडिंग के बाद सुरक्षा बलों ने गहनता से विमान की जांच की। हालाँकि जांच के दौरान विमान की गहनता से तलाशी करने के बावजूद भी कुछ भी संदिग्ध नहीं मिला। बता दें कि कुछ दिनों से जयपुर एयरपोर्ट पर आने वाली उड़ानों में लगातार विस्फोट होने की धमकियां मिल रही हैं। कुछ दिनों पहले 15 अक्टूबर को भी जयपुर से जुड़ी दो उड़ानें समेत देश भर में कई फ्लाइट्स में बम थ्रेट मिले थे, यानी उसे उड़ाने की धमकी मिली थी। बता दें, ये सभी सोशल मीडिया के ज़रिए थ्रेट दी गई थी। भारतीय ध्यान दें, पासपोर्ट सेवा पोर्टल तीन दिनों के लिए होने वाला है बंद। सऊदी अरब के रियाद में भारतीय दूतावास ने शुक्रवार 18 अक्टूबर को एक बयान में कहा कि तकनीकी रखरखाव के कारण भारतीय पासपोर्ट सेवा पोर्टल तीन दिनों के लिए बंद रहेगा। ये पोर्टल शनिवार 19 अक्टूबर को सऊदी समय अनुसार शाम साढ़े चार बजे से सोमवार 21 अक्टूबर को सुबह साढ़े तीन बजे तक बंद रहेगा। बता दें कि 19 अक्टूबर तो बीत चुका है, लेकिन 20 अक्टूबर और 21 अक्टूबर को भी बंदी रहेगी। रविवार 20 अक्टूबर को इमरजेंसी प्रमाण पत्र, पुलिस क्लियरेंस प्रमाण पत्र और तत्काल पासपोर्ट जैसी पासपोर्ट सेवाएँ प्रदान नहीं की जाएँगी। दूतावास ने सलाह दी है कि जिन लोगों ने अपने पासपोर्ट को रिन्यूअल करने के लिए अपॉइंटमेंट लिया है, वे छुट्टियों को छोड़कर इस समय सीमा के दौरान बीएफएस केंद्रों में अपने आवेदन जमा करा सकते हैं। रविवार को उम अल हमाद रियाद में बीएफएस केंद्र पर वाणिज्य दूतावास सेवाएँ प्रदान की जाती रहेंगी, ये भी कहा गया है। दुबई ने किया कमाल, कैशलेस स्मार्ट कियोस्क किया लॉन्च। दुबई के सड़क और परिवहन प्राधिकरण ने कुशल डिजिटल सेवाओं के लिए कैशलेस लेन देन के साथ अगली पीढ़ी का स्मार्ट कियोस्क लॉन्च किया है। दुबई वर्ल्ड ट्रेड सेंटर में आयोजित दुनिया के सबसे बड़े प्रौद्योगिकी कार्यक्रम गिटेक्स ग्लोबल 2024 के दौरान इसका अनावरण किया गया। आरटीए ने एक्स पर नेक्स्ट जनरेशन के स्मार्ट कियोस्क का एक वीडियो भी शेयर किया है, जिसमें आरटीए का डिजिटल सेवा निदेशक मीरा अल शेख ने उनके उन्नत डिज़ाइन और बेहतर यूजर्स एक्सपीरियंस पर प्रकाश डाला है। उन्होंने कहा है कि यह स्वयं सेवा कियोस्क सबसे अधिक उपयोग की जाने वाली डिजिटल सेवाएँ प्रदान करती है, जैसे वाहन पंजीकरण का नवीनीकरण और ड्राइविंग लाइसेंस, ट्रैफिक पार्किंग, सलीक जुर्माना का भुगतान। मीरा ने टैबी के पायलट लॉन्च की भी घोषणा की है, जिससे ग्राहक किस्तों में आरटीए सेवाओं के लिए भुगतान कर सकेंगे। सितंबर 2023 में दुबई के आरटीए ने 32 उन्नत स्मार्ट कियोस्क लॉन्च किए, जो नगद स्वीकार करते हैं और उन्नत सुविधाएँ प्रदान करते हैं। यूएई में हुआ भयानक हादसा, पुलिस ने जारी की चेतावनी। अबू धाबी पुलिस ने एक वीडियो जारी की, जिसमें दिखाया गया कि कैसे गाड़ी टकरा जाती है। अबू धाबी में दो ड्राइवर सड़क पर अचानक रुक गए, जिसकी वजह से एक बड़ी दुर्घटना हो गई। एक मोटर चालक ने पिकअप ट्रक से गद्दा उड़ते हुए देखा, जबकि दूसरा हाईवे पर बड़े स्टील के छड़ों से टकराने वाला था, लेकिन बच गया। देखिए, फुटेज में दिखाई गई है कि पहली दुर्घटना में गद्दों के ढेर को ले जा रहा एक पिकअप ट्रक घटना की उससे शुरुआत होती है। जैसे ही यह सड़क पर आगे बढ़ रहा था, एक गद्दा गिर जाता है, जिससे अन्य ड्राइवर को अपना रास्ता बदलना पड़ता है और लेन बदलनी पड़ती है। हालाँकि एक सफ़ेद वाहन गड्ढे से बचने के बजाय बीच में ही अपनी गाड़ी रोक देता है। फिर एक पानी डिस्ट्रीब्यूशन वाला जो ट्रक होता है वो उसे टकराता हुआ दिखता है। भारी वाहन पलट जाता है और ऐसे ही देखते देखते कई गाड़ियों का एक्सीडेंट हो जाता है। इसको लेकर पुलिस ने चेतावनी जारी की और कहा कि प्रॉपर डिस्टेंस रखें दो गाड़ियों के बीच में और ऐसी दुर्घटनाओं से बचें। बता दें कि अबू धाबी में रहने वाले लोगों के लिए ज़रूरी खबर, तीन दिन के लिए झेलनी पड़ेगी परेशानी। देखिए, अगर आप अबू धाबी में रहते हैं तो आपके लिए ये खबर काम की होने वाली है। दरअसल 19 अक्टूबर से तीन दिनों के लिए अल ऐन में शेख खलीफा बिन जायद स्ट्रीट पर सड़क बंद करने की घोषणा की गई है। उन्नीस अक्टूबर बीत चुका है, लेकिन दो दिन अभी भी बंद रहेंगे। अबू धाबी मोबिलिटी ने एक्स पर घोषणा की है कि मुबारक बिन मोहम्मद सड़क भी इस अवधि के दौरान आंशिक रूप से बंद रहेगी, क्योंकि दो बाई लेन और एक दाई लेन दोनों दिशाओं में ऑफ लिमिट होगी। वहीं खादिम बिन बुट्टी अल हमीद सड़क सोमवार 21 अक्टूबर तक आंशिक रूप से बंद रहेगी। दो दाईं लेन और एक बाईं लेन बंद रहेगी। यूएई में चाहिए नौकरी तो तुरंत पहुँचे डॉक्यूमेंट लेकर। हिमाचल प्रदेश के युवाओं के लिए नौकरी से जुड़ी अच्छी खबर आई है। बता दें, प्रदेश सरकार द्वारा राज्य के युवाओं को विदेशों में रोजगार के अवसर मुहैया करवाए जा रही हैं। श्रम एवं रोजगार विभाग एवं ओवरसीज प्लेसमेंट हिमाचल को भारत सरकार के विदेश मंत्रालय के साथ रजिस्टर्ड भर्ती agency EPS facilities services India private limited के माध्यम से संयुक्त अरब अमीरात में तकनीकी और गैर तकनीकी पदों पर भर्ती के लिए डिमांड उन्हें मिला है। तकनीकी और गैर तकनीकी वर्ग में यह पद अबू धाबी के परमाणु ऊर्जा संयंत्र व प्रोविस स्कूल यानी कि रियल एस्टेट कंपनी में भरे जाएँगे। चयनित हुए जितने भी टेक्नीशियन होंगे और नॉन टेक्नीशियन कर्मचारी होंगे, उन्हें हर महीने बाईस हज़ार आठ सौ रुपये से लेकर एक लाख चौदह हज़ार चार सौ पचास रुपये तक का वेतन मिल सकता है। इच्छुक आवेदक बायोडाटा, पासपोर्ट और प्रमाण पत्रों की कॉपी के साथ एक सप्ताह के भीतर जिला रोजगार अधिकारी के कार्यालय में संपर्क कर सकते हैं। और अधिक जानना चाहते हैं तो अरब टाइम्स पर चले जाएं, वहां तमाम डिटेल दी गई है। आखिर में जानते हैं क्या है आज के रियाल रेट्स, क्या है आज के गोल्ड रेट्स और क्या है आज के दिरहम रेट्स। तो बता दें आज के रियाल रेट के बारे में, आज एक सऊदी रियाल में बाईस दशमलव तीन आठ रुपया है, जो कि पिछले दिन बाईस दशमलव तीन आठ रुपया था। वहीं एक सऊदी रियाल में पैंतीस दशमलव सात जीरो नेपाली रुपीज़ है, जो कि पिछले दिन पैंतीस दशमलव आठ आठ नेपाली रुपीज़ था। वहीं एक सऊदी रियाल में आज इकतीस दशमलव सात दो बांग्लादेशी टका है, जो कि पिछले दिन इकतीस दशमलव आठ नौ बांग्लादेशी टका था। वहीं एक सऊदी रियाल में आज तिहत्तर दशमलव नौ दो पाकिस्तानी करेंसी है, जो कि पिछले दिन तिहत्तर दशमलव नौ दो पाकिस्तानी करेंसी थे। वहीं एक सऊदी रियाल में आज बाईस दशमलव तीन एक भूटानी करेंसी है, जो कि पिछले दिन बाईस दशमलव चार दो भूटानी करेंसी थे। क्या है आज के गोल्ड रेट्स? तो बता दें दुबई में आज अठारह कैरेट सोने का दाम दो सौ तैंतालीस है, जो कि पिछले दिन दो सौ ही था, यानी बिल्कुल सेम। और आज की गोल्ड के रेट की भारतीय मुद्रा में बात करेंगे तो ये पाँच हज़ार पाँच सौ बासठ का होगा। वहीं बाईस कैरेट गोल्ड का दाम दो सौ संतानवे दिरहम प्रति ग्राम है, जो कि भारतीय मुद्रा में छः हज़ार सात सौ अंठानवे के होते हैं, जो कि पिछले दिन दो सौ संतानवे दिरहम प्रति ग्राम थे। वहीं दुबई में 24 कैरेट सोने का दाम तीन सौ बीस दशमलव सात पाँच दिरहम प्रति ग्राम है, जो कि पिछले दिन तीन सौ बीस दशमलव सात पाँच दिरहम थी। वहीं आज के 24 कैरेट सोने के दाम के भारतीय मुद्रा की बात करें तो ये आज सात हज़ार तीन सौ बयालीस की है। क्या है आज के दिरहम रेट? तो बता दें आज एक यूएई दिरहम में बाईस दशमलव आठ नौ रुपया है, जो कि पिछले दिन बाईस दशमलव आठ आठ रुपया था। वहीं एक यूएई दिरहम में छत्तीस दशमलव पाँच एक नेपाली रुपीस है, जो कि पिछले दिन छत्तीस दशमलव छः नौ नेपाली रुपीस थे। वहीं एक यूएई दिरहम में बत्तीस दशमलव पाँच तीन बांग्लादेशी टका है, जो कि पिछले दिन बत्तीस दशमलव छः एक बांग्लादेशी टका होता है। वहीं एक यूएई दिरहम में पचहत्तर दशमलव पाँच नौ पाकिस्तानी करेंसी है, जो कि पिछले दिन पचहत्तर दशमलव पाँच नौ पाकिस्तानी करेंसी थे। वहीं एक यूएई दिरहम में बाईस दशमलव आठ नौ भूटानी करेंसी है, जो कि पिछले दिन बाईस दशमलव नौ तीन भूटानी करेंसी थे। तो ये थी आज की ताज़ा बुलेटिन। ऐसे ही अपडेट्स के लिए बने रहिए हमारे चैनल पर।